किस देश के प्रधानमंत्री ने सेना को दिया अटैक का आदेश? रूस ने किया हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट और अब अमेरिका को चीन से स्पेस वॉर का अंदेशा है। वैश्विक युद्ध की आशंकाओं से जुड़ी बड़ी खबरें कौन सी हैं? न्यूज टॉप नाइन युद्ध की आहट में आप देखिए।
Taiwan ने चीन को चेतावनी दी है कि ड्रैगन उन्हें हल्के में लेने की भूल ना करे। इस बीच ताइवान ने यू एस की मदद से नए सबमरीन लॉन्च किए हैं जो अत्याधुनिक हथियारों से लैस हैं। ताइवान की बढ़ती ताकत से चीन की टेंशन बढ़ गई है। अब अंतरिक्ष में चीन और अमेरिका के बीच तनाव बढ़ा। यू एस जनरल ने कहा कि चीन अब स्पेस में खतरा पैदा कर रहा है। U S space force general John Raymond ने कहा कि चीन अंतरिक्ष में अमेरिकी पहुंच पर रोक लगा सकता है। इथियोपिया के प्रधानमंत्री ने टिग्रे में सेना की टुकड़ी को कूच करने के आदेश दिए हैं। पीएम abiy ahmed ने विद्रोहियों को बहत्तर घंटे में टिग्रे खाली करने का आदेश दिया था। अल्टीमेटम खत्म हो चुका है। ऐसे में अब टिग्रे में सेना हमला करने के लिए तैयार है। युद्ध खत्म होने के बावजूद Azerbaijan की सेना भारी संख्या में काला बाजार पहुंच रही है। रक्षा मंत्रालय ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें Azerbaijan की सेना टैंक और युद्धक वाहन के साथ शहर की ओर जाते दिख रहे हैं। सीरिया में नुसरा आतंकियों ने इदलिब के डी एस्केलेशन जोन में उनतीस हमले किए। ये दावा रूस के सीरिया रिकंसिलिएशन सेंटर ने किया है। इस बीच रूस और तुर्की की ज्वाइंट टीम अलेप्पो में पेट्रोलिंग जारी रखे हुए है।
रूस ने नई Mach eight Zircon hypersonic missile का सफल परीक्षण किया है। रूस की यह मिसाइल अमेरिकी शहरों को भी निशाना बना सकती है। अमेरिका को डर है कि रूस की यह मिसाइल उसके सैटेलाइट को भी निशाना ना बना ले। मैच एट जिरकॉन मिसाइल का यह दूसरा सफल परीक्षण है। तुर्की में राष्ट्रपति एर्दोगन की पार्टी को उम्मीद है कि अमेरिका की बाइडन सरकार S four hundred air defence system को लेकर उस पर कोई बैन नहीं लगाएगी। रूसी air defence system S four hundred को लेकर ट्रंप प्रशासन ने तुर्की को बैन लगाने की चेतावनी दी थी। यूरोपीय यूनियन ने वरोशा में तुर्की की अवैध गतिविधियों के खिलाफ बैन लगाने का प्रस्ताव पास किया है। तुर्की के खिलाफ बैन के प्रस्ताव के समर्थन में छह सौ इकतीस वोट पड़े, जबकि विरोध में महज तीन वोट। Azerbaijan और आर्मेनिया की जंग में तुर्की की भूमिका को लेकर भी ई यू ने नाराजगी जताई थी। चीन ने अमेरिका को ट्रेड वॉर की धमकी दी है। चीन ने कहा कि ट्रंप प्रशासन लगातार उसके प्रोडक्ट्स पर टैरिफ बढ़ाता जा रहा है। चीन ने कहा कि ट्रंप प्रशासन की कार्रवाई उकसाने वाली है और इंटरनेशनल व्यापार समझौतों के खिलाफ है। चीन ने धमकी दी है कि वो भी अमेरिका के खिलाफ सख्त कदम उठा सकता है।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।